परीक्षा 24 मार्च से आरंभ हो रही है। विंध्याचल मंडल में 280 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। मंडल के भदोही, सोनभद्र और मिर्जापुर जिले में बोर्ड की परीक्षाओं के लिए सारी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। संयुक्त शिक्षा निदेशक कामता प्रसाद पाल ने बताया कि मंडल में 280 परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में परीक्षा संपन्न कराई जाएगी। इस बार सुरक्षा के लिहाज से प्रश्न पत्रों को डबल लॉक में रखा गया। एक चाबी केंद्र व्यवस्थापक के पास तो दूसरी अतिरिक्त केंद्र व्यवस्था के पास रहेगी, जिसे स्टैटिक मजिस्ट्रेट के सामने खोला जाएगा। प्रश्न पत्रों को वितरित कर पुनः उसे लॉक कर दिया जाएगा। पुलिस अभिरक्षा में उसे केंद्रों पर भेजा जाएगा।
कुल 280 सेंटर हैं और हर सेंटर पर प्रश्न पत्र उत्तर पुस्तिकाएँ पहुंचा दी गई हैं। जिला मजिस्ट्रेट्स की तरफ से स्टैटिक मजिस्ट्रेट लगा दिए गए हैं। परिषद कार्यालय की तरफ से centre superintendent, additional centre superintendent लगा दिए गए हैं। क्वेश्चन पेपर मेन बात जो है वो इस बार डबल लॉक में रखे गए हैं। एक चाबी केंद्र व्यवस्थापक के पास होगी और दूसरी अतिरिक्त केंद्र व्यवस्थापक के पास होगी। पर डे पर्चा स्टैटिक मजिस्ट्रेट की निगरानी में उसकी देखरेख में ही खोले जाएंगे, वितरित किए जाएंगे। परीक्षा के बाद उत्तर पुस्तिकाएं पुलिस अभिरक्षा में संकलन केंद्र पर जाएंगी।
कौशाम्बी में UP Board की परीक्षाएं कल से शुरू होंगी। जिले के 80 केंद्रों पर लगभग 45,000 परीक्षार्थी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के पेपर देंगे। नकल विहीन परीक्षा कराने के लिए 15 सेक्टर मजिस्ट्रेट और 3 जोनल मजिस्ट्रेट, 4 सचल दल नियुक्त किए गए हैं ताकि सुचारू रूप से परीक्षा को संपन्न कराया जा सके। तो 45,000 परीक्षार्थी देंगे पेपर।
हमारे 80 सेंटर बने हैं और हमारे जनपद में तकरीबन 42,500 छात्र जो हैं बोर्ड की एग्ज़ाम्स देंगे। इन सभी 80 विद्यालयों में केंद्र व्यवस्थापक हैं और साथ ही साथ सेक्टर मजिस्ट्रेट्स नियुक्त कर दिए गए हैं और स्टैटिक मजिस्ट्रेट सभी विद्यालयों में नियुक्त किए गए हैं। जो सेक्टर मजिस्ट्रेट्स रहेंगे वो हमारे भ्रमणशील रहेंगे और जो हमारे प्रश्न पत्र हैं वो स्टैटिक मजिस्ट्रेट तथा केंद्र व्यवस्थापक की निगरानी में खुलेंगे। जो पहले 3 दिन के एग्ज़ाम्स के हैं उनके प्रश्न पत्र ऑलरेडी सेंटर्स पे भेजे जा चुके हैं।
इन्हीं खबरों के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। हर बड़ी खबर के लिए आप Koo ऐप पर BHARAT SAMACHAR से जुड़ सकते हैं और आप Koo ऐप पर हमें फॉलो भी कर सकते हैं। नमस्कार।